गुड मॉनिंग, आज के इस वीडियो में बात करते हैं MCHC और MCH की दोनों का मतलब क्या है और किस तरह से अंदाजा लगाया जाए कि सरीर में क्या कत्विधियां चल रही होंगी तो देखिए जब भी आप CBC करवाते हैं, Complete Blood Count जब करवाते हैं तो उसमें एक कालम बना होता है MCHC का और एक कालम बना होता है MCH का तो इस वीडियो में हम लोग एदेखते हैं कि MCHC अगर बढ़ता है या फिर कम हो जाता है तो उसका मतलब क्या है तो देखिए यहाँ पे MCHC का फुल फार्म का है Mean Carpuscular Hemoglobin Concentration और इसी के ज़श्ट पैरलर दूसरा टर्म है MCH A है Mean Carpuscular Hemoglobin यानि एक RBC में Hemoglobin की मात्रा यानि एक जो Single RBC है इस RBC में Hemoglobin की कितनी मात्रा है उसको बताता है MCH और यहाँ पे आपने 100 ml ब्लड ले लिया कितना ले लिया 100 ml ब्लड ले लिया इस 100 ml के ब्लड में धे सारे WBC आर बीसी होंगे तो यहाँ पे माल जी कई धे सारे RBC हैं इस तरह से धे सारे RBC है इसमें तो इस Total 100 ml में Total 100 ml में जितनी भी हीमोगलोबी आर बीसी है उसके अंदर Total हीमोगलोबीन की मात्रा कितनी है इसलिए दिखे लिखा है 100 ml ब्लड में हिमोगलोबीन की कुल मात्रा क्योंकि जब आप 100 ml ब्लड लेंगे तो उसमें धे सारे RBC होंगी Total Sum यहनि 100 ml ब्लड के अंदर जो धे सारे RBC होंगी उन सब का जो Sum है उसी को बोलते हैं MCHC नार्मल मात्रा के अगर बात किया है तो नार्मल मात्रा यह है 34 प्लस माइनस पॉइंट टू ग्राम पर 100 ml यहनि 100 ml अगर आप ब्लड लेते हैं तो जो MCHC की बैलू हो सकती है 32 32 से लेकर कहां तेक हो सकती है 36 तक यहनि 34 प्लस माइनस पॉइंट टू का मतलब क्या हुआ कि कुछ लोगों में 34 से 2 कम हो सकता है और कुछ लोगों में 34 से 2 जादा हो सकता है मतलब 34 से 2 कम तो 32 हो सकता है और 34 से 2 जादा कितना हो सकता है 36 तनि यही रेंज है यहनि 32 से 36 के बीच होना चाहिए यहीं अगर आप 100 ml ब्लड लेते हैं तो इसमें जो हीमोगलोबीन की जो मात्रा है वो 32 ग्राम से लेकर के 36 ग्राम तक होनी चाहिए तब आप स्वस्त हैं कुछ लोगों में MCSC की बेलू कम हो जाती है कुछ लोगों में जादा हो जाती है तो MCSC बढ़ने का मतलब RBC जल्दी जल्दी टोट रही है RBC जल्दी जल्दी टोट रही है तो उसी क्या बोलते हैं हिमोलेटिक एनिमिया RBC की life जो है 120 दिन होती है नार्मली अगर हो जल्दी जल्दी टोटता है तो अगर वो जल्दी जल्दी तूटता है तो oxygen carrying capacity इससा प्रभावित होगी और mcsc के value क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी अगर mcsc के value कम हो जाए कम होने का मतलब क्या है iron के deficiency है यानि mcsc कम होने का मतलब hemoglobin कम बन रही है यानि hemoglobin जितना बनना चाहिए बनने की rate कम है rate कम क्यों है क्योंकि iron के deficiency है यानि जितना iron चाहिए आपको उतना मिल नहीं रहा है और बाद में वही condition क्या हो जाती है थैलिसीमिया होती है या फिर ए इनबार्न डिसाडर है जेनिटिकल डिसाडर इस तरह से थैलिसीमिया तो देखे जब भी iron के deficiency होगी तो iron के deficiency दो तरीके के हो सकती है एक तो आपके food supplement में कमी हो iron की या ऐसा food supplement ले रहे हैं जिसमें iron प्रचुर मात्रा में नहीं हो तब हो सकती है या फिर दूसरी अवस्था एह होती है कि आप iron वाला supplement तो ले रहे हैं लेकिन body उसको absorb नहीं कर रही हो तो दूख condition है body या तो absorb नहीं कर रही हो तब भी हो सकता है या फिर आप food supplement फ्रचुर मात्रा में iron वाला नहीं ले रहे हैं तब हो सकती है तो देखिए जब भी MCHC कम हो और ज्यादा हो दोनों सरीर के लिए किसी निकिसी तरीके से नुकसान पहुँचाते हैं तो इस तरह से जो complete blood count है जो CBC है उसके result से यही अंदाजा लगता है यही पता चलता है तो अगर बढ़ गया है तो हीमोलेटिक एनिमिया है मतलब RBC जल्दी जल्दी तूट रही है और तूटने के कई कारण हो सकते हैं जैसे आपको malaria fever काफी दिन से आ रहा हो या फिर typhiard fever आ रहा हो तो जल्दी तूटेगा RBC और deficiency अलागर हो तो इस तरह से iron की deficiency हो तो इस तरह से test का यही मतलब होता है और इसका जो इलाज है इस बात पर depend करता है कि क्या है अगर बढ़ा हुआ है तो इसके लिए अलाग इलाज अगर कम हो गया है तो इसके लिए अलाग इलाज तो बहतर साहता के लिए बीडियो का description box भी देखें और जो report है उसी के basis पर treatment संभाव है ऐसे कोई दवा बताना दोनों के लिए एक दवा नहीं हो सकती दोनों के लिए अलग अलग दवा होगी टाइफ हाइड है तो उसकी अलग दवा होगी मलेरिया है तो उसकी अलग दवा होगी तो सबकी condition के basis पर दवा बदलती रहती है तो इस तरह से एक जानकारी आपने आज समझा पास समझ में आई तो प्लीज इसको लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियों को दूसरों को भी share कर दिया करें नीचे जो share का आपसन आता है न share करने के लिए तो आप link share कर सकते हैं या फिर WhatsApp पर भेज सकते हैं तिस तरह से एक दूसरे को share करें और जानकारी हम लोग एक दूसरे को बताते रहेंगे तो आपने पूरा वीडियो देखा थेंक्यू